उदाहरण 22 इसमें जो हमें प्रश्न दिया हुआ है, वो है 104 गुणित 108 104 गुणित 108 इन दोनों संख्याओं का हमें गुणा करना है। आप देख रहे हैं ये दोनों संख्याएँ 100 के पास की संख्याएँ हैं। 104 बराबर आप लिख सकते हैं 100 धन चार और 108 बराबर आप लिख सकते हैं 100 धन आठ। आप देख पा रहे हैं इन दोनों संख्याओं में आधार 100 है और विचलन क्रमशः चार और आठ है। तो पहले की तरह हम इसका हल निकालें। हम पहले संख्या लिखेंगे और आगे हम विचलन लिखेंगे। संख्या 104 इसका विचलन धन चार है। संख्या 108 इसका विचलन धन आठ है। इस प्रश्न को हल करते समय हमें यह ध्यान रखना पड़ेगा कि हम जब उत्तर के दो भाग लिखते हैं, दाहिना भाग और बायां भाग तो हमें यह ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ हमें इकाई और दहाई लिखनी होगी और यहाँ हम सैकड़ा और हज़ार और उसके बाद की यदि कोई संख्या मिलती है वो सब लिखेंगे। तो ये पहले वाले उदाहरण से अंतर है इसका। पहले हम जब संख्याएँ ले रहे थे तब उनका आधार दस था, उस स्थिति में हम केवल यहाँ पर एक संख्या इकाई लेते थे और अब चूँकि आधार हमारा सौ है तो सौ होने के कारण यहाँ पर हम दो संख्या रखेंगे जो इकाई और दहाई का होगा। इसको आपकी किताब में लिखा हुआ है कि जितने शून्य होते हैं उतने अंक हम यहाँ पर लिखते हैं, ऐसा भी आप इसको समझ सकते हैं। तो पहले की तरह आप देखेंगे उत्तर का दाहिना भाग जो है वो विचलनों के गुणनफल के बराबर होगा, जो आपको आठ गुणी चार करने पर बत्तीस मिलेगा। तो जो संख्या हमें मिलेगी उसकी इकाई दो होगी और दहाई तीन होगी। सैकड़ा हजार में क्या मिलेगा उसे हम इन संख्याओं से प्राप्त करेंगे। आपको याद है कि बाएँ तरफ की जो संख्या है या बाएँ तरफ का जो हल है हमारा, उसे प्राप्त करने के लिए हम किसी एक संख्या में दूसरी संख्या के विचलन का योग करते थे। तो आप 104 में यदि आप 8 जोड़ दें तो आपको 112 मिलेंगे, या फिर आप दूसरी संख्या में पहले के विचलन को जोड़िए, आप 108 में 4 जोड़ सकते हैं तब भी आपको 112 मिलेंगे। एक और तरीका आपने देखा था कि आधार में आप दोनों विचलनों को जोड़ दीजिए, तो आधार आपके पास 100 है और इस 100 में आप 4 और 8 को जोड़ते हैं तब भी आपको 112 ही मिलेगा। तो ये तीन तरीकों से आप इसका निर्धारण कर सकते हैं। चलिए किसी भी एक तरीके के आधार पर हम लिखते हैं। यहाँ जो हमें संख्या मिलेगी वो 112 होगी जो सैकड़े को बताएगी। तो आप देख रहे हैं यदि ये सैकड़ा है तो ये हज़ार होगा और ये दस हज़ार होगा। तो हम इसी तरह से इसका हल लिख लें, हमको मिलेगा एक एक दो तीन दो, ग्यारह हज़ार दो सौ बत्तीस। ये जो परिणाम प्राप्त हुआ वो संख्या 104 और 108 का गुणनफल है। अब इसे अपने सामान्य तरीके से जैसा आप करते थे उसके द्वारा हल करके इसी, इसकी जांच भी कर सकते हैं।